नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CRESCENT EDUCATIONCLASSES में। दोस्तों बात करेंगे उत्तराखंड एलटी को लेकर जो नई अपडेट आई है। यूके ट्रिपल एस सी ने अभी अभी उत्तराखंड एलटी को लेकर एक नई अपडेट दी है, जिसमें दोस्तों इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट को घोषित कर दिया है। हम बात करें दोस्तों यहाँ पर उत्तराखंड एलटी वेटिंग वालों की, अभी दोस्तों 17 जनवरी को ही इनका रिजल्ट दोस्तों निकाला था यूके ट्रिपल एस सी ने, और अब इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट को भी दोस्तों निकाल दिया गया है। लेकिन साथ ही साथ बीच में दोस्तों एक शॉकिंग रिजल्ट भी दोस्तों देखने को मिला है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। बात करेंगे दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी के उस नोटिफिकेशंस की जिसके थ्रू दोस्तों उत्तराखंड एलटी परीक्षा की वेटिंग लिस्ट जारी हुई थी 17 जनवरी 2024। इसमें साफ-साफ लिखा है कि यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा परीक्षा करवाई गई और परीक्षा के बाद इसमें अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट निकाली गई। और वेटिंग लिस्ट में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वेटिंग लिस्ट में इन अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट निकाली गई, जिसमें lt हिंदी है, इसके अलावा lt अंग्रेजी है और कभी सभी सब्जेक्ट्स की दोस्तों यहाँ पर वेटिंग लिस्ट को निकाला गया। तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो lt हिंदी है, इसको आप ध्यान से देखिए दोस्तों कि ये लिस्ट है, इनमें इन सब लोगों का सिलेक्शन हुआ था। और lt असिस्टेंट टीचर ये lt 60% हिंदी जनरल है। तो आप देख सकते हैं कि कुल मिला के दोस्तों यहाँ पर 19 लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है और इनके नाम भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो इन सब लोगों को आप देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे यूके ट्रिपल एस सी के लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में दोस्तों, जो कि 16 फरवरी 2024 यानी कि आज की डेट को दोस्तों निकला है। और इसके द्वारा दोस्तों इन्होंने ये बताया है कि हमारे द्वारा परीक्षा आयोजित की गई और उक्त लिखित परीक्षा के आधार पर दोस्तों जो वेटिंग लिस्ट है उसको 17 जनवरी 2024 को निकाला गया। और अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट लाइन है, अवगत कराना है कि आयोग द्वारा जारी औपबंधिक श्रेष्ठता सूची के क्रम में अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत प्रत्यावेदन के आधार पर श्रेष्ठता सूची का पुनः परीक्षण किया गया। इन्होंने दोबारा से इस लिस्ट को दोस्तों परीक्षण किया क्योंकि कई अभ्यर्थियों ने प्रत्यावेदन लगाए होंगे। और परीक्षण के उपरांत lt हिंदी विषय की दिनांक 17/1/2024 को जारी औपबंधिक श्रेष्ठता सूची को निरस्त कर दिया गया है। अभिलेख सत्यापन हेतु lt हिंदी तथा अंग्रेजी विषय की पुनः संशोधित औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जा रही है। अब बताओ ये क्या बात हुई, यानी कि जिन लोगों का पहले सिलेक्शन हुआ था उन लोगों का नाम अब लिस्ट से गायब हो चुका है। ये एक बहुत ही दोस्तों शॉकिंग न्यूज़ है। तो साथ ही साथ ये अवगत भी कराना है कि आयोग द्वारा lt हिंदी व अंग्रेजी विषय की निर्गत की जा रही संशोधित औपबंधिक श्रेष्ठता सूची एवं पूर्व में अन्य विषयों की 17 जनवरी 2024 को जारी श्रेष्ठता सूची माननीय आयोग द्वारा लिए गए निर्णय के अनुक्रम में रिक्त पदों के सापेक्ष निर्धारित अनुपात के आधार पर जारी की गई है। यह औपबंधिक श्रेष्ठता सूची अंतिम चयन परिणाम नहीं है। अंतिम चयन परिणाम अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावों के अनुसार आयोग कार्यालय में निर्धारित तिथि को अभिलेख सत्यापन के पश्चात कुल अर्ह अभ्यर्थियों को उनके मेरिट के आधार पर कुल पदों के सापेक्ष घोषित किया जाएगा। इसका मतलब ये है कि अभी भी आपका अंतिम चयन नहीं हुआ है। वैसे औपबंधिक ही होती है लिस्ट, फाइनल तो तब होता है कि जब आपका <clears throat> document verification हो जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद अंतिम चयन परिणाम घोषित किया जाता है। तो अभी भी ये अंतिम चयन परिणाम नहीं है। इस अंतिम औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में कतिपय विषयों में पूर्व से चयनित अभ्यर्थी जो पूर्व में चयन प्रक्रिया के तहत पद श्रेणी विशेष में पद उपलब्ध होने के कारण प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं, वर्तमान प्रक्रिया के अंतर्गत पद श्रेणी विशेष की उपलब्धता के आधार पर श्रेष्ठता क्रम में अंतिम औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित हो सकते हैं। यानी कि जो पहले बाहर हो गए थे वो अभी भी इसमें क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और उपरोक्त विषयों में चयनित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन, ये कार्यक्रम बना दिया इन्होंने। तो कार्यक्रम आप देख सकते हैं, ये है अंग्रेजी का। तो अंग्रेजी का है भैया एक से दो <clears throat> तक का सीरियल नंबर है। तो एक से दो, एक से चार, फिर ऐसी ही अंग्रेजी का, फिर एक से उनचालीस तक। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर है इक्कीस दो दो हज़ार चौबीस, यानी कि इक्कीस फरवरी से स्टार्ट होने वाला है। सामान्य का भी ऐसे ही है। वाणिज्य में भी फिर आप देख सकते हैं कि बाईस फरवरी 2024 को होगा। और इसके अलावा फिर शारीरिक शिक्षा, संस्कृत, विज्ञान, गणित सबका आपका बाईस फरवरी को है। फिर इसके बाद हिंदी, विज्ञान, गणित का सामान्य शाखा का फिर तेईस फरवरी को भी होगा। तो यहाँ पर दोस्तों ने साफ साफ इनके द्वारा ये बता दिया गया है, ठीक है ना। अब इसके बाद दोस्तों जरा सा लिस्ट को जरा सा देख लेते हैं। भाई लिस्ट इन्होंने गजब कर दिया। इन्होंने <clears throat> देखिए lt जो इंग्लिश है, इंग्लिश की लिस्ट में तो इन्होंने जरा सा परिवर्तन किया है। पहले I think कम लोग थे, सैंतीस से कम लोग थे शायद, मे बी शायद सैंतीस ही लोग थे। अब शायद उनचालीस लोग हो चुके हैं। थोड़ा पहले कम थे, अब थोड़ा ज़्यादा लोग हो चुके हैं। लेकिन हिंदी में तो इन्होंने पूरी लिस्ट ही चेंज कर दी है। ये जो लिस्ट में जो प्रीवियस में जो कैंडिडेट्स हैं उनका बिल्कुल भी यहाँ पर नाम नहीं है। पूरी लिस्ट को ही इन्होंने चेंज कर दिया है। अब ऐसे में जो अभ्यर्थी हैं जिनका ऑलरेडी चयन हो चुका था, तो उनके लिए तो बड़ी ये एक तरह से बड़ी आ, समस्या वाली बात हो गई है, बड़ी दुखदाई चीज़ हो गई है कि एक बार आपका सिलेक्शन हो जाए और सभी को पता लग जाए, फिर उसके बाद इस तरह से लिस्ट का चेंज हो जाना, ये बड़ा ही एक तरह से बहुत शॉकिंग रिजल्ट है, बहुत दुखदाई होता है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन अब क्या कर सकते हैं इसमें भी, क्योंकि इनके द्वारा पहले ही ये बताया जाता है बार बार कि अंतिम चयन सूची नहीं है, अंतिम चयन सूची नहीं है, ये हमेशा औपबंधिक होती है, इसमें किसी भी तरह का चयन का दावा नहीं किया जा सकता है। तो वो जो लिस्ट है, वो जो लिस्ट आयोग के द्वारा पहले निकाली गई, वो पहले गड़बड़ निकाली गई। तो ऐसी गड़बड़ें करते ही क्यों हैं, क्योंकि पहले उम्मीद देना फिर उम्मीद को तोड़ देना, तो ये एक ज़्यादा समस्या है। इससे बढ़िया होता ही नहीं तो ज़्यादा अच्छा था, लेकिन एक बार ऐसे होने के बाद फिर बाहर हो जाना तो बड़ा दिक्कत वाली बात है। जिन लोगों का हुआ है उन लोगों के लिए तो चलिए बढ़िया है, लेकिन जिन लोगों का नहीं हुआ है, जिन होने के बाद वे लोग बाहर हो गए, उनके लिए बड़ा कष्ट का कष्टदारी <clears throat> ये समय है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिंदी और अंग्रेजी यहाँ पर दोस्तों चेंज किया गया, बाकी तो सब सेम है, बाकी में इन्होंने कुछ नहीं किया है। बाकी सब जो जो बाकी जो लिस्ट निकली थी वो सेम टू सेम है, बस इन्होंने चेंज किया है वो हिंदी और अंग्रेजी में दोस्तों यहाँ पर इन्होंने चेंज किया है। तो यहाँ पर साफ साफ है कि अंग्रेजी और हिंदी में चेंज किया गया, वो भी अंग्रेजी में तो ज़्यादा परिवर्तन नहीं है, लेकिन हिंदी की तो पूरी की पूरी लिस्ट इनके द्वारा चेंज कर दी गई है। तो जब उत्तराखंड यूके ट्रिपल एस सी में आप सत्यापन करने जाएंगे तो आपको देखिए निम्न चीज़ों को लेना होगा। आपको सबसे पहले अपने जितने भी आपके प्रमाण पत्र हैं उनको सेल्फ अटेस्ट करके दो दो प्रतियों में लेके जाना होगा। छः पासपोर्ट आकार की फ़ोटोग्राफ और साढ़े नौ बजे तक आप आयोग कार्यालय में पहुंच जाएं, ठीक है ना। इसके अलावा जितने भी आपके प्रमाण पत्र हैं वो सभी वहाँ पर वैलिड होने अनिवार्य हैं। जितने भी जैसे आपने ग्रेजुएशन किया है उसमें समस्त सेमेस्टर की अंक तालिकाएँ वहाँ पर लेके जाएं, क्योंकि एक भी अंक तालिका गायब होगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी। खाली डिग्री ना लेके जाएं, डिग्री अंक तालिका सभी लेके जाएं, ठीक है। और आरक्षण का लाभ लेने वाले विद्यार्थियों को भी विज्ञापन की अंतिम तिथि तक जो आपका वैलिड डॉक्यूमेंट है वो लेकर आना होगा जब आपने फॉर्म भरा था, ठीक है। इसके अलावा इसमें चेकलिस्ट है 79, उसमें एक निर्धारित प्रारूप है और उसके अकॉर्डिंग ही आपने क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स को अरेंज करके जाना। ये हमारे टेलीग्राम में चैनल पे दोस्तों आपको मिल जाएगी। तो यह है। इसके बाद <clears throat> एक चीज़ और है कि अगर कोई अभ्यर्थी है वो ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावे के अनुसार अगर सही डॉक्यूमेंट प्रस्तुत नहीं कर पाता है तो इसके लिए आपको सात दिन का समय दिया जाएगा। और यदि सात दिन की अवधि में भी आप अभिलेख आयोग कार्यालय में जमा नहीं कर पाते हैं तो फिर आपके अंतिम चयन परिणाम हेतु तो विचार नहीं किया जाएगा। तो ऐसी बात नहीं है, अगर आप मान लेते डॉक्यूमेंट्स अभी मान लेते नहीं है तो फिर आपको सेवन डेज़ का एक्स्ट्रा समय दिया जाएगा। तो ये है दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.